श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हम सबको पता है कि नवरात्रि का बहुत ही पावन सा महीना स्टार्ट हो गया है और मेरी तरफ से यानी कि thenaturalplanet family की तरफ से आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा आपके ऊपर और आपके पूरे परिवार के ऊपर हमेशा बनी रहे ना। देखो आज के टाइम पे ना हर एक घर की प्रॉब्लम है ना कि भैया हमारे घर में बीमारी खत्म नहीं हो रही, हमारे सारे पैसे डॉक्टर लेके जा रहे हैं बट हमारे घर में कोई स्वस्थ नहीं रहता। तो ये वीडियो आपके लिए इस नवरात्रि के पावन से महीने में नीम के पत्ते का ये उपाय अगर आपने कर लिया ना, आपकी जो भी बीमारियां हो, चाहे वो छोटी होंगी या बड़ी, सारी बीमारियां आपकी खत्म होंगी। बस बहुत ही नियम के साथ में इस उपाय को हमें करना होगा, ठीक है ना। चलो समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले इस उपाय को बताने से पहले एक चीज आपको समझा दूं कि जो नवरात्रि के 9 दिन होते हैं, है ना, देवी माँ जो होती हैं वो नीम पेड़ के नीचे ही निवास करती हैं। इस चीज का ध्यान रखिएगा। देवी माता और कहीं नहीं रहती हैं, किसी और वृक्ष के नीचे उनका वास नहीं होता। नवरात्रि के 9 के 9 दिनों में देवी माता का जो वास होता है वो हमेशा नीम पेड़ के नीचे माना जाता है ना। समझ रहे हो? चलो क्या करना है, आपको लेना होगा इस तरीके से एक तांबे का लोटा, ठीक। तांबे के लोटे में आपको क्या करना है, जल भर लो, ठीक है ना। जल के अंदर आपको लेना होगा एक चुटकी लाल चंदन। क्या लोगे? एक चुटकी लाल चंदन ले सकते हो या फिर रोली कुमकुम हो घर में उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। डाल दिया। डालने के बाद में आपको जरूरत पड़ेगी नीम के पत्तों की, ज्यादा नहीं लेना है, 3 से 4 नीम के पत्ते को आपको रख देना। रखने के बाद में आप इस कलश को उठाना, जो नीम का पत्ता लिया है उसको तो उसके अंदर डालोगे। जो व्यक्ति घर में आपके बीमार पड़ा रहता है, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, चाहे वो 10 साल का हो या वो 100 साल का हो, कितनी भी उसकी उम्र है, कित-, कैसा भी इंसान है, उसके कमरे में पूरी रात नवरात्र के दिनों में किसी भी एक दिन आपको उस कलश को घर के अंदर रख देना, ठीक है ना। रखने के बाद में क्या करेंगे, एक दिन वेट करना। अगले दिन सुबह जब सो करके उठना तो इसी कलश को उस बीमार व्यक्ति के पास से उठाना और 7 बार घुमा देना। कितनी बार घुमाओगे? लेकिन घुमाओगे कैसे? सर से लेकर के पैर तक आपको इस कलश को 7 बार घुमाना होगा। और घुमाने के बाद में आपको उस कलश का जो जल होगा लेके चले जाना उसी नीम पेड़ के नीचे और पूरा का पूरा जल उस व्यक्ति का नाम और गोत्र बोल के समर्पित कर देना। जो भी व्यक्ति घर में आपके बीमार रहता, परेशान रहता, उसकी बीमारियां खत्म नहीं हो पा रही। अब यहां पे इस चीज का ध्यान रखिएगा, कुछ लोगों को अभी भी याद होगा कि जैसे मैंने आपको बताया था कि जब भी आप पितृपक्ष के दौरान पे पीपल पेड़ के नीचे जाओ, कहीं पे जाओ, तो अपना फेस साउथ डायरेक्शन। लेकिन अब पितृपक्ष खत्म हो चुका है, क्या करना है आपको अपना मुख भूल कर भी साउथ डायरेक्शन नहीं करना, वरना पितृदोष लग जाएगा। किसी भी दिशा में कर दो, बट आपको साउथ डायरेक्शन ना करके उस जल को समर्पित करना। इससे देवी माता प्रसन्न होती हैं और आपके घर में जो भी बीमारियां होती हैं वो धीरे-धीरे खत्म हो जाती है, ठीक है ना।
चलो, तो यहाँ पे हम लोगों ने पहले उपाय की बात कर ली है जो कि हमें करना चाहिए नवरात्रि के दिनों में। आगे बढ़ते हैं अब इस वीडियो के हम लोग अपने दूसरे उपाय की तरफ। जितने दिन नवरात्रि में हैं उनमें से किसी भी एक दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। आज के टाइम पे मेरी बहुत सारी बहनें परेशान रहती हैं कि भैया हमारे घर में सब कुछ है, बस हम लोग एक चीज़ के लिए परेशान रहते हैं और वो है नशा। कि हमारे हस्बैंड नशा करते हैं, हमारी वाइफ नशा करती हैं, हमारे बच्चे नशा करते हैं, या फिर अपशब्द बोलते हैं, चिड़चिड़ बोलते हैं, गंदी भाषा का इस्तेमाल करते हैं। तो आप सभी को इस उपाय को करना है नवरात्रि के दिनों में, ठीक है ना। उसके लिए आपको जाना होगा बेल पेड़ के नीचे। कहाँ जाओगे? बेल पेड़। बेल के पेड़ का हर एक सामान, हर एक चीज क्या होता है? पूजनीय होता है। तो आपको ना तो पत्तों की जरूरत है, ना तो फल की जरूरत है। आपको ये जो बेल के पेड़ की जो छाल दिख रही है, इस छाल को निकाल लेना, ठीक है ना। किसी ब्लेड से निकाल लो, चक्कू से निकालो, बट ध्यान से हाथों में ना लग पाए। इसकी छाल को निकाल करके एक छोटी सी कटोरी लेना है ना। उस कटोरी में जल को भर के इसकी छाल को उसमें डाल के आधे से एक घंटे या दो घंटे तक भीगा रहने दो। दो घंटे के बाद में उसकी छाल को निकालो और कोई सा भी आपके घर में सिलबट्टा हो या फिर घिसने का स्थान हो उस पर घिस लो। घिसने के बाद में इसका ब्लैक कलर का या ब्राउन कलर का पेस्ट निकल करके आएगा, ठीक है ना। उस पेस्ट को सुखा लो। सुखाने के बाद में उसकी छोटी-छोटी गोलियां बना लो। कितनी गोलियां बनाओगे? सात बना लेना या नौ गोलियां आपको बना लेनी, ठीक है ना। बनाने के बाद में उसको लेना, एक तांबे का लोटा लीजिएगा, उसमें जल भरिएगा और इसको लेकर के सीधा पहुंचेंगे कहां पे? महादेव के शिवलिंग के पास में। आपको यह पता होना चाहिए कि महादेव ने जहर पी लिया था ताकि सभी लोग क्या हो जाएं, अमर हो जाएं। तो हम सभी लोगों को इस नशे जैसी जहर को खत्म करने के लिए महादेव का नीलकंठेश्वर महादेव ध्यान रखना है, ठीक है ना। आपके पास में सात या नौ गोलियां हैं बेल के पेड़ की छाल की, उसको रखोगे कहां पे? यहां पे माता अशोक सुंदरी के स्थान पे आपको रख देनी है। भगवान शिव से जब आप रख रहे होंगे सात गोलियों को, तो आपको किसका स्मरण करना है? नीलकंठेश्वर महादेव। फिर से बोल रहा हूं, नाम को नोट करेंगे, नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से आपको समर्पित करना है। और समर्पित करने के बाद में इन सात से नौ गोलियों को फिर यहां से उठा लेना। और जब आप उठाओगे तो नीलकंठेश्वर महादेव से यही विनती करेंगे, हे शिव शंभु भोलेनाथ, हमारे घर का ये इंसान है, बहुत दिनों से नशा करता है, बहुत दिनों से परेशान रहता है, आप इसकी सारी परेशानियों को दूर करें। ऐसे प्रार्थना करके और फिर एक लोटा शुद्ध जल तांबे के लोटे से श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप करके समर्पित करना। और जो सात से नौ गोलियां आपने चढ़ाई थी, उन सात से नौ गोलियों को वहां से उठा लेना। और उठाने के बाद में आप अपने घर पे जाना और उस व्यक्ति को डेली एक गोली किसी भी चीज में मिक्स करके, या फिर वो इंसान ऐसे ही खाना चाहे तो वैसे ही खिला दो, खिला करके देख लेना, नीलकंठेश्वर महादेव के नाम से उसको नशे से नफरत हो जाएगी। और अगर वो घर में प्रेम से नहीं बोलता तो घर में वो प्रेम से बोलने लगेगा, ठीक है ना।
आसान सा उपाय है, बहुत ही छोटा सा, तो करना जरूर होगा सभी लोगों को, ठीक है ना। अब बात करते हैं इस वीडियो के हम लोग अपने तीसरे उपाय की तरफ, और ये जो तीसरा उपाय है बहुत लोग की डिमांड थी, बहुत लोग की, वही यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। लेकिन कैसे करना है उससे पहले जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक, और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से करिएगा चैनल को सब्सक्राइब, ठीक है ना। सबसे पहले तो हम लोग समझ लेते हैं इस उपाय के फायदे क्या हैं। अगर मान लीजिए कि आपका कोई भी सामान खो गया है, देखो यह उपाय खोने वाला है ना, कि अगर आपका कोई सामान खो गया है, चाहे सोने का कुछ खो गया हो, चांदी का कुछ खो गया हो, घर में चोरी हो गई है, पुलिस में कंप्लेंट कर रखा है बट अभी तक उसका कोई निष्कर्ष नहीं निकला है, तो आप इस उपाय को करेंगे, है ना। उसके लिए क्या करना है, आपको ऐसे कटोरी भर चावल लेनी है, ठीक है ना। अब ये मत देखना कि चावल की कटोरी टूटी हुई, मतलब जो चावल है टूटा हुआ है, खड़ा है, नहीं, इससे मतलब नहीं है। चावल की कटोरी लेना। इस चावल की कटोरी के साथ में रुद्राक्ष की बहुत जरूरत है, और वो होगी आपकी चार मुखी रुद्राक्ष। कितने लेनी है? चार मुखी, कहीं से भी ले लो बट रुद्राक्ष लेनी है चार मुखी। आपको एक छोटी सी बात यहीं पे समझा दूं, बता दूं, आपके फायदे की है कि 3 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है नवरात्रि, और 3 अक्टूबर को ही मेरा है जन्मदिन, और अपने जन्मदिन के अवसर पे आपके लिए मैं लाके आया हूं एक तोहफा। वो तोहफा ये है कि अगर आप हमसे कोई भी एक रुद्राक्ष लेते हैं, चाहे 7 मुखी ले लो, 9 मुखी लो, 4 5 6, जो भी जितने भी मुखी आपको जरूरत है, कोई भी अगर एक रुद्राक्ष आप लेते हैं तो मैं आपको उसके साथ 5 मुखी रुद्राक्ष तो फ्री दूंगा ही दूंगा। साथ ही साथ इस बर्थडे के ऑफर पे आपको मैं कमल गट्टे की माला भी फ्री में दूंगा, 108 कमल गट्टे की, जिसका इस्तेमाल नवरात्रि के दिनों में तो कर ही सकते हो, साथ ही साथ दीपावली के दिनों में भी कर सकते हो। तो आपके पास सुनहरा मौका है। तो अगर आपको चाहिए मुझे मैसेज करिएगा nine double zero five six four three three four five, ये मेरा नंबर है, आप इसमें मुझे मैसेज कर सकते हैं। फोन नहीं लगेगा, सिर्फ व्हाट्सएप, ठीक है ना। चलो, चार मुखी रुद्राक्ष ले लिया। अब आपको क्या करना है, अपने घर में जाना, ठीक है ना। अपने घर में जो भी कोई मध्य बिंदु आपको नजर आ जाए, घर का आंगन हो तब तो बहुत अच्छी बात है, आंगन नहीं है तो ऐसे ही कहीं पे भी घर में आपको रखना है एक कटोरी चावल, और इस कटोरी चावल के ऊपर उस चार मुखी रुद्राक्ष को आपको रख देना, ठीक है ना। रख दिया रुद्राक्ष को, पूरी रात किसी भी नवरात्रि के एक दिन पे इसको रख देना, पूरी रात रखा रहने दो। अगले दिन जब सुबह आप सोना, इस चावल की कटोरी के बगल में एक घी का दिया लंबी बत्ती का देवी माता का ध्यान करते हुए, स्मरण करते हुए जला देना। रुद्राक्ष को उठा करके अपने घर पे रख लेना, और ये जो आपने चावल की कटोरी होगी इसको उठाना और नीम पेड़ के नीचे देवी माता का स्मरण करते अगर आप समर्पित करके चले आते हैं तो आपका खोया हुआ जो सामान होता है वो मिलने की संभावना पूरी पूरी बढ़ जाती है। इतनी ताकत होती है चार मुखी रुद्राक्ष में, किसी भी सामान अगर खो जाता है उसको पाने के लिए, ठीक है ना।
स्पेशल सा उपाय था, प्यारा सा, तो आप सभी को करना चाहिए। हम लोगों ने यहाँ पे तीन उपाय की बात कर ली, एक आखिरी उपाय की हम लोग बात करते हैं जो कि आपको करना होगा लौंग के साथ में। देखो, नवरात्रि का जो पर्व है स्टार्ट हो गया है, तो आपको अपने घर में नवरात्रि में नौ दिन होते हैं, इन नौ दिनों में से किसी भी दो से तीन दिन आपको चार लौंग लेकर के और दो कपूर के टुकड़े को लेकर के अपने घर के हर कमरे में थोड़ी-थोड़ी देर जला करके रख देने से इस नवरात्रि में जो नकारात्मक ऊर्जाएं होती हैं, निगेटिव एनर्जी होती है, वो हमारे घर के बाहर जाती है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तो आप सभी लोगों को इस नवरात्रि के नौ दिनों में दो से तीन दिन अपने घर पे दो कपूर के टुकड़ों के साथ में चार लौंग को जला देना और उसके धुएं को हर एक कमरे में रख देना जाने के लिए, जिससे आपके घर से नकारात्मक ऊर्जाएं हमेशा खत्म हो जाएं। बाकी कोशिश की मैंने आप सभी को अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है नहीं समझ में आया नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मेरे जितने भी भाई बहन आवाज़ मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। कुछ मंगाना है ऑफर का, अगर आपको लाभ उठाना है तो मुझे मैसेज कर सकते हैं, नंबर मैंने आपको दे दिया है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।